Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग DSSSB का 2015 का जो question paper हमने स्टार्ट किया हुआ था, आज हम उसके फिफ्थ पार्ट को डिस्कस करेंगे। ऑलरेडी चैनल पर चार पार्ट आ चुके हैं, आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर वहां विजिट कर सकते हैं। उनके अंदर हमने 90 क्वेश्चन डिटेल में डिस्कस कर लिए हैं। आज हम क्वेश्चन नंबर 91 से डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो एक बार आप प्लेलिस्ट सेक्शन को विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर हम बहुत लंबे टाइम से इकोनॉमिक्स के previous year question paper solve कर रहे हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन 91 क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 91 में देखिए क्या बोला गया है, in a Harrod model if actual growth rate is greater than warranted growth rate there will be a inflation. आपको पता है हम क्या करते हैं, जब हैरड का मॉडल पढ़ते हैं तो वहाँ पर हम कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं actual growth rate, warranted growth rate, natural growth rate. Actual growth rate मतलब जो एक्चुअल में एक इकोनॉमी में होती है। मान लो हमने सोचा था इंडिया में सात परसेंट ग्रोथ रेट इस साल है, मान लो, तो ये हो गई इंडिया की एक्चुअल ग्रोथ रेट। वारंटेड है, मान लो हमारे इकोनॉमिस्ट ने सोचा कि टेन परसेंट होनी चाहिए, तो ये है आपकी वारंटेड जो आप चाहते हो। नेचुरल ग्रोथ रेट होती है कि जो आपके नेचुरल जितने भी रिसोर्सेज हैं उन सब का भी अगर आप सही से यूज़ करो, ये सब चीज़ें करो, तब जो आपकी ग्रोथ रेट होती है उसको बोलते हैं नेचुरल ग्रोथ रेट। अब यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह रहा है, actual growth rate is greater than warranted growth rate, कि एक्चुअल में हमारी ग्रोथ रेट ज़्यादा है और हमने सोची जो थी उससे ज़्यादा है, तो यहाँ इकोनॉमी में क्या इन्फ्लेशन आएगा। अब आप सोच लो, अगर हम हमारी इंडिया की ग्रोथ रेट सेवन परसेंट है, मान लो ये हो गई एक्चुअल ग्रोथ रेट, और हमने सोची थी कि पाँच परसेंट ग्रोथ रेट रहेगी, कोरोना का टाइम है मान लो, ऐसे में क्या है, एक्चुअल ग्रोथ रेट ज़्यादा होने का मतलब होता है कि लोगों के पास इनकम ज़्यादा है। जब आपका G A is greater than G W है तो ये ये चीज़ दिखाता है कि लोगों के पास इनकम ज़्यादा है। इनकम ज़्यादा है, जब इनकम ज़्यादा होती है तो वो गुड्स एंड सर्विसेज की ज़्यादा डिमांड करते हैं, और ज़्यादा डिमांड करते हैं, ऐसे में इतनी गुड्स और सर्विसेज बन नहीं पाती, तो इकोनॉमी में क्या होता है, इन्फ्लेशन आता है। तो हमेशा याद रखना, जब actual growth rate higher than warranted growth rate होगा तो इन्फ्लेशन इकोनॉमी में आएगा ही आएगा। इस क्वेश्चन में दिक्कत क्या है, इस क्वेश्चन में एक आंसर के अलावा दो दो आंसर आ रहे हैं। अब आप पढ़िए सेकंड ऑप्शन को तो देखिए, actual growth rate is higher than warranted growth rate. यहाँ पर कह रहा है actual growth rate is greater than warranted growth rate है, पर क्या आएगा, मंदी आएगी। ऐसा नहीं हो सकता। अगर आपने सात रुपये कमाए हैं और सोचे पाँच रुपये कमाने का था, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड करोगे, तेज़ी आएगी ना कि मंदी। तो बी ऑप्शन तो हो जाएगा रॉन्ग। ऑप्शन नंबर सी को भी पढ़िए, economy will be in equilibrium when actual growth rate and warranted growth rate are equal. आपको पता है एक इकोनॉमी की ग्रोथ की क्या सिचुएशन होती है इक्विलिब्रियम की, कि actual growth rate, warranted growth rate और नेचुरल ग्रोथ रेट बराबर होती है तो इकोनॉमी इक्विलिब्रियम में होती है। अब यहाँ पर जी एन के कॉन्सेप्ट को बताया ही नहीं गया, तो ये दोनों बराबर है तो इसका मतलब इकोनॉमी इक्विलिब्रियम में है, तो ये बात भी सही है।
तो इस क्वेश्चन में दिक्कत यही है कि दो ऑप्शन राइट हैं, ए भी और यहाँ पर आपका सी भी। तो यहाँ पर दो ऑप्शन राइट है तो हम किसी एक को राइट कहेंगे गलत है, लेकिन एग्जाम में जब आपको कोई एक राइट करके आना है तब आप सी को राइट करके आना, क्योंकि ये आपकी संतुलन की सिचुएशन को दिखा रहा है और हैरड मॉडल में हो सकता है इन्होंने सीधा वही पूछो। तो यहाँ पर ए और सी आपके दोनों राइट आंसर हैं। क्वेश्चन नंबर 92 को देखिए, the number of invisibility hinder the process of economic growth in a initial stage, this view. यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि जब एक इकोनॉमी इनिशियल स्टेज पर होती है, शुरुआती दौर में होती है और वो ग्रोथ कर रही होती है, तो ग्रोथ करते टाइम क्या होता है, बहुत सारी इनविजिबिलिटी आती है, बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं उसकी ग्रोथ की प्रोसेस में बाधा उत्पन्न करती है। हिंडर होता है बाधाएं, समझ आई आपको क्या कह रही हूँ मैं क्वेश्चन में। क्वेश्चन ये है कि जब एक इकोनॉमी इनिशियल स्टेज पर होती है तब वो ग्रोथ करना चाहती है, तो ग्रोथ करते टाइम बहुत सी अपूर्णताएं, अपूर्णताएं होती है, इनविजिबिलिटी, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर सही ना होना उनका, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे वहाँ पर लेबर इंसेंटिव टेक्निक का यूज़ हो रहा था, ठीक है, तो बहुत सारे बोटलनेक्स होती हैं जो उनकी ग्रोथ की प्रोसेस में बाधा उत्पन्न करते हैं, हिंडर का मतलब। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये किसने दिया था, तो ये कॉन्सेप्ट जो है आर नरगसे ने दिया था, जो कि बैलेंस ग्रोथ की हमेशा फेवर में रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है SAPTA is related to, S A P T A is related to education से रिलेटेड है, सिक्योरिटी से रिलेटेड है, ट्रेड से रिलेटेड है या इन्वायरमेंट से रिलेटेड है। पहली बात, ये जो आपका साप्टा है, सैप्टा जो है ये एक एग्रीमेंट है, ये एक एग्रीमेंट है जो सार्क नेशंस में हुआ था। सबसे पहली बात यही आपको याद रखनी है, ये एक एग्रीमेंट है, ट्रेड से रिलेटेड एग्रीमेंट है। किससे रिलेटेड है? ट्रेड से रिलेटेड एग्रीमेंट है जो कि सार्क नेशंस के बीच हुआ था। हमने कल भी सार्क का क्वेश्चन इसी question paper में किया है, जो आपके साउथ एशियन जो एसोसिएशन है, साउथ एशियन एसोसिएशन जो है आपकी, जो रीजनल कॉरपोरेशन है आपका सार्क, जिसमें एट कंट्री मेंबर है, मालद्वीप, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, अफगानिस्तान, इंडिया, भूटान, बांग्लादेश। सार्क जब बना तो उस टाइम पर एक, उसके बाद क्या हुआ, एक ट्रेड एग्रीमेंट हुआ। ये जो ट्रेड एग्रीमेंट है, ये, यही वो ट्रेड एग्रीमेंट है। इसकी अगर मैं फुल फॉर्म की बात करूं तो इसकी फुल फॉर्म थी साउथ एशिया जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, ट्रेड से रिलेटेड जो एग्रीमेंट जो हुआ था ये साप्टा के अंदर हुआ था। तो सार्क नेशन के अंदर सार्क में एक एग्रीमेंट किया, वो किससे रिलेटेड था, ट्रेड से रिलेटेड था। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का भी आपका राइट आंसर क्या आएगा, ट्रेड आएगा। और ये जो आपका एग्रीमेंट है ये कब हुआ था, ये एग्रीमेंट आपका 2004 के अंदर हुआ था। कई बार ये भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं, जो सार्क है इसका ये कब बना था, ये ऑर्गेनाइजेशन बनी थी आपकी 8 दिसंबर को 1985 में। तो आपको यहाँ से 3-4 क्वेश्चन याद रखने हैं। सार्क की फुल फॉर्म, ये कब बना, साप्ता एक एग्रीमेंट है, ट्रेड से रिलेटेड है, और ये कब, इसकी फुल फॉर्म क्या है और ये कब एग्रीमेंट हुआ। तो ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर बस आपसे सिंपल क्वेश्चन पूछा है, तब तो आपका ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है information technology act in India introduce in the year. Information technology को लेकर एक एक्ट आया था इंडिया में, वो कब आया था, आपसे सिर्फ ईयर पूछा गया। तो ये जो एक्ट आया था इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट, ये आपका आया था 2000 में, 17 अक्टूबर के आसपास की बात है, 2000 में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट आया था। इस एक्ट को लाने का मेन ऑब्जेक्टिव यही था कि जो इलेक्ट्रॉनिक जो हमारे जितने भी दस्तावेज होते हैं उनको एक कानूनी मान्यता मिलती रहे। डिजिटल आप देख रहे हो आजकल हम क्या कर रहे हैं, डिजिटल सिग्नेचर कर रहे हैं, उसकी भी एक लीगल वैलिडिटी है, ठीक है। साइबर क्राइम्स जो होते हैं ऑनलाइन, इनको रोकने के लिए इस एक्ट को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट लाया गया था। और साइबर अगर क्राइम के साथ हो भी जाता है तो उसको किस तरह से न्याय दिलाया जा सकता है, तो उसको लेकर ये एक्ट था। तो ऑप्शन नंबर ए ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following group has brought and acquired the controlling stake in Ispat industry. यहाँ पर क्या बोल रहा है, नीचे दिए गए ऑप्शंस में से किसने इस्पात के शेयर्स को एक्वायर कर लिया है, खरीद लिया है, या इस्पात का जो शेयर है वो किसके कंट्रोल में है। तो ये सीधा क्वेश्चन आया हुआ है, इसका राइट आंसर आपका आएगा टाटा स्टील। टाटा स्टील जो ग्रुप है उसने एक्वायर किया है किसके स्टेक को, इस्पात स्टेक इंडस्ट्रीज के स्टेक को एक्वायर उसने कर लिया है, अपने अंडर ले लिया है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, demand creates its own supply. ये सबको पता है, ये जेबीसी का लो है कि सप्लाई अगर होती है तो अपने आप ही डिमांड क्रिएट हो जाती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आप पहले भी इसी question paper में सोल्व कर चुके हैं, दोबारा से ये दूसरे क्वेश्चन की फॉर्म में आया है। क्वेश्चन देखिए क्या है, India first export promotion zone to be declared a free trade zone. Question ये कह रहा है कि इंडिया का पहला एक्सपोर्ट को प्रमोशन करने वाला जोन कौन सा है और जिसको अब क्या डिक्लेयर कर दिया गया है, फ्री ट्रेड जोन, कि आसानी से उस जोन में कोई भी ट्रेड कर सकता है। तो वही इसका आंसर है कांडला। तो मैंने आपको पहले भी कहा था कि एशिया के अंदर सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट को प्रमोशन करने का काम किसने किया है, इंडिया ने किया है। और इसीलिए एशिया का फर्स्ट प्रमोशन जो, अ, promotional zone, export promotion zone establish भी कहाँ किया गया था, कांडला ही है। तो इसीलिए, और इसकी स्टैब्लिशमेंट कब हुई थी, 1965 में। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, हिक्स न्यूट्रल टेक्निकल चेंज का मतलब आपसे पूछा है। यहाँ आपसे पूछा है कि हिक्स का जो न्यूट्रल टेक्निकल चेंज होता है उसका मतलब आपको बताना है। फर्स्ट आपका ऑप्शन है a unit isoquant undergoes a parallel shift to upward, कि जो आपका आइसोक्वांट कर्व है उसमें शिफ्ट आएगा और अपवर्ड शिफ्ट आएगा, ठीक है। न्यूट्रल टेक्निकल प्रोग्रेस का मतलब ये है। अगले ऑप्शन में बोल रहा है अ यूनिट आइसोक्वांट अंडरगोज और पैरेलल शिफ्ट टू लेफ्टवर्ड, नीचे की तरफ आइसोक्वांट आपका सरक जाएगा, या फिर जो कर्वेचर है आइसोक्वांट का वो चेंज होगा, या नन ऑफ द अबव। अब मैं आपको क्या करती हूँ, हिक्स की न्यूट्रलिटी का मीनिंग बताती हूँ आपको। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है मुझे कमेंट सेक्शन में देना। हिक्स की न्यूट्रल टेक्निकल प्रोग्रेस का मतलब होता है कि जब टेक्नोलॉजी में चेंज हो, जब टेक्नोलॉजी में चेंज हो तब क्या हो, टेक्निकल में एडवांसमेंट होती है, टेक्नोलॉजी चेंज होती है, तो उसकी वजह से जितने भी आपकी प्रोडक्टिविटी है ना, जितने भी इनपुट्स हैं या आपकी प्रोडक्टिविटी क्या हो जाए, सेम रेशो में क्या करे, इंक्रीज करे। या अगर मैं ये कहूँ कि सेम लेवल ऑफ आउटपुट आप बना पा रहे हो टेक्निकल चेंज की वजह से विद फ्यूअर इनपुट। मान लो पहले आप पाँच इनपुट यूज़ कर रहे थे और पचास बना पा रहे हो, ठीक है, अब आप same level of out input use कर कर सौ बना पा रहे हो, तो इसको बोलते हैं टेक्निकल इंप्रूवमेंट। अब आपको ये बताना है कि जब टेक्निकल न्यूट्रल टेक्निकल इंप्रूवमेंट होगी तब क्या शिफ्ट आएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट सेक्शन में देना, अगर नहीं भी आपको आए तब भी कमेंट सेक्शन में कुछ ना कुछ इससे रिलेटेड लिखना, फिर मैं आपको कमेंट सेक्शन में इसका आंसर पिन कर दूंगी। क्वेश्चन नंबर 99 देखिए, two gap theory as applied to development planning. अब यहाँ पर ये बोला गया है कि डेवलपमेंट प्लानिंग में जो टू गैप थ्योरी है विकास की, वो क्या कहती है? वो क्या कहती है कि जो टू गैप थ्योरी है किसके बीच में क्या बता रही है? Inflationary gap and investment gap, saving gap and deflationary gap, foreign exchange gap, और फोर्थ है saving constraint and foreign exchange constraint. जो ये आपका टू गैप थ्योरी है जो कि डेवलपमेंट प्लानिंग में यूज होती है। यहाँ क्वेश्चन के मतलब को समझना कि टू गैप थ्योरी है जो कि आपकी कहाँ अप्लाई होती है, डेवलपमेंट में जो प्लानिंग होती है उसमें अप्लाई होती है। तो ये क्या कहती है ये थ्योरी, ये थ्योरी क्या कहती है कि डेवलपिंग कंट्रीज, डेवलपिंग कंट्रीज अपनी सही से अपने एक्सपोर्ट को ग्रोथ नहीं कर पाते, उनके एक्सपोर्ट्स उतने बढ़ नहीं पाते। इसके पीछे क्या रीज़न है? पहली बात, वहाँ पर सेविंग कम होती है, सेविंग कम होती है, सेविंग कम होती है तो जिसकी वजह से इन्वेस्टमेंट कम होती है। अगर वो किसी भी तरह से सेविंग को बढ़ा भी ले, सेविंग कंस्ट्रेंट को ख़त्म भी कर दे अगर वो, लेकिन फिर भी उनके सामने क्या कंस्ट्रेंट बची रहती है, फॉरेन एक्सचेंज कंस्ट्रेंट बनी रहती है। क्योंकि मान लो जो डेवलपिंग कंट्रीज होती है उन्हें बहुत सारी इम्पोर्ट चीज़ें इंपोर्ट करनी पड़ती है, बहुत सारी मशीन्स को इंपोर्ट करना पड़ता है।
मान लो सेविंग कंस्ट्रेन को तो उन्होंने खत्म कर दिया, कंस्ट्रेन होती है बाधा कि वहाँ के लोग उतनी सेविंग नहीं कर पा रहे, तो इस वाली प्रॉब्लम को तो फिर भी डेवलपिंग कंट्रीज सोल्व कर लेती है कि लोगों की सेविंग हैबिट इंक्रीज करा दी तो सेविंग बढ़ गई तो इन्वेस्टमेंट ऑटोमेटिकली बढ़ गई। लेकिन दिक्कत ये आती है डेवलपिंग कंट्रीज को अपने एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए भी बहुत सारी चीज़ों को इम्पोर्ट करना पड़ता है, तो उन्हें क्या चाहिए होता है, फॉरेन एक्सचेंज चाहिए बहुत बड़ी मात्रा में, और उनके पास उतना होता नहीं है। तो यही उन्होंने कहा, जो डब ट्रू गैप थ्योरी है वो यही कहती है जब हम डेवलपमेंट की प्लानिंग करते हैं तो डेवलपिंग कंट्रीज़ में सबसे मेन इशू जो आता है गैप का, सेविंग कंस्ट्रेन भी होती है वहाँ पर और फॉरेन एक्सचेंज कंस्ट्रेन भी होती है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इनइक्वालिटी जो इनकम की है उसको कैसे मेजर करते हैं। तो ये क्वेश्चन हम बहुत बार कर चुके हैं। लोरेंज का इनकम इनइक्वालिटी को मेजर करता है, और अगर आपको इनकम की इनइक्वालिटी को मैथमेटिकल टर्म्स में मेजर करना है तो आप गिनी कोफिशिएंट में जाते हो। तो गिनी कोफिशिएंट में तो फॉर्मूला होता है, उसको आप अप्लाई करते हो तो इनकम इनइक्वालिटी आपकी निकल जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्रिटिकल मिनिमम एफर्ट थ्योरी किसने दी थी? ये दी थी आपकी लेवेंस्टीन ने दी थी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एब्जॉर्प्शन जो अप्रोच है वो क्या है, एनालाइज करती है कि जब डीवैल्यूएशन हो जाता है, करेंसी की वैल्यू गिर जाती है डेवलप कंट्री में। ये बेसिकली यहाँ क्वेश्चन आपसे ये पूछना चाह रहा है कि जो एब्जॉर्प्शन अप्रोच है जो कि डीवैल्यूएशन होने के बाद क्या इंपैक्ट पड़ता है उसको एनालाइज करती है, तो ये थ्योरी किसने दी है? इसका राइट आंसर आपका आएगा Sydney Alexander. Option number D के साथ आप जाओगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है according to accelerator principle, accelerator की आपने थ्योरी की होगी उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ रहा है। The extent of change in demand for capital and goods, मतलब जो आपकी कैपिटल गुड्स की डिमांड है उसमें चेंज किस पे डिपेंड करता है। अब आपको पहले ये पता होना चाहिए कि एक्सेलरेटर होता क्या है। आपको पता है ये कैपिटल आउटपुट रेशो है। कैपिटल आउटपुट रेशो का मतलब है अगर आप पाँच रुपये लगाओगे किसी बिजनेस में तभी आपको एक रुपये का आउटपुट बनेगा। यही तो फुल फॉर्म है एक्सेलरेटर की। अब ये क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि जब चेंज हो जाए कैपिटल गुड्स, यही तो था change in the demand for capital goods, capital goods की डिमांड बढ़ेगी या घटेगी ये डिपेंड करता है लेवल ऑफ आउटपुट पर, क्योंकि ये आपका क्या है, लेवल ऑफ आउटपुट ही तो है। कैपिटल आपका ये पाँच रुपये है, आप पाँच रुपये से अब दस रुपये लगाओगे या तीन रुपये लगाओगे, ये इस बात पे डिपेंड करता है कि आपके यहाँ पर जो भी आउटपुट है उसकी डिमांड, अगर डिमांड बढ़ेगी तो आप भी क्या करोगे, अपनी कैपिटल को ज़्यादा लगाओगे। अगर जो आप प्रोडक्ट बेच रहे हो उसकी डिमांड नहीं है तो आप क्या करोगे, अपनी कैपिटल को क्या करोगे, कम लगाओगे। तो आपको क्या समझ आया, एक्सेलरेटर प्रिंसिपल के अंदर कैपिटल की डिमांड में जो चेंज है वो डिपेंड करता है कि आपका लेवल ऑफ आउटपुट क्या रहेगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपका क्या है, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना। तो प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना ये आपकी 15 अगस्त 2000 में आई थी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, limit pricing is a entry condition in the theory of firm. आपने बेन लिमिट थ्योरी करी होगी लिमिट प्राइसिंग की माइक्रो Economics में। लिमिट प्राइसिंग क्या होती है कि जो करंट टाइम पर जो भी फर्म्स हैं वो इस तरह से प्राइसिंग डिसाइड करती हैं कि मार्केट में कोई नई फर्म एंट्री नहीं कर सकती, और हमेशा क्या करती है फर्म जो होती हैं, जो एग्जिस्टिंग फर्म होती है ना, वो प्राइस की लिमिट इस तरह से तय करती हैं कि जो प्राइस हमेशा होगा एवरेज कॉस्ट से ज़्यादा ही होता है। ठीक है, किससे? एवरेज कॉस्ट, मान लो प्रोडक्शन करने में जो भी कॉस्ट आ रही है मिनिमम, उससे ज़्यादा ही प्राइस को रखा जाता है ताकि जो नई फर्म है वो मार्केट में एंटर ना कर पाए। पोटेंशियल फर्म की एंट्री को रोकने के लिए जे एस बेन ने बेन लिमिट थ्योरी को दिया था। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बस बेसिकली आपसे पूछा है हाई पावर मनी क्या होती है। High power money currency plus required reserve और एक्सेस रिजर्व होती हैं। तो यहाँ पर यही आएगा करेंसी हेल्ड बाय पब्लिक और cash reserves of bank, option number D के साथ आप जाओगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है इनपुट आउटपुट टेक्निक को इन्वेंट किसने किया था? तो इनपुट आउटपुट टेक्निक को इन्वेंट करने का जो श्रेय है वेस्ली लियोन्टोफ को दिया जाता है, लियोन्टिफ को दिया जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, गिवन अ प्रोडक्शन फंक्शन। यहाँ पर मेरे ख्याल से ये कुछ मिसिंग है, अल्फा बीटा कुछ आएगा, लेकिन आपको क्वेश्चन को क्या समझना है कि आपको यहाँ पर कॉब-डगलस प्रोडक्शन फंक्शन गिवन है, आपको ये बताना है इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल के लिए कौन सी कंडीशन अप्लाई होती है। आपको यहाँ इसको भी देखने की जरूरत नहीं है, आपको पता है कि अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू जब ग्रेटर देन वन होती है तो ऑटोमेटिकली हमारे इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल लगते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका है वर्डन लो, जो वर्डोन का जो लो है वो क्या कहता है। पहली बात, ये एक नया कॉन्सेप्ट है। यहाँ पर आपको मैं बताऊं तो वर्दोन का लो बताने से पहले ये जो कॉन्सेप्ट है डच इकोनॉमिस्ट ने 1949 में अपने एक पेपर में दिया था। उन्होंने क्या कहा था, एक रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है। क्या एग्जिस्ट करता है? एक रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है किसके बीच में? वैसे तो उन्होंने अपने लो में दो चीज़ों के बीच में रिलेशन को बताया था। किन दो चीज़ों के बीच में? ग्रोथ रेट ऑफ प्रोडक्शन, ध्यान से सुनना, किसके बीच में? Growth rate of production and productivity. किसके बीच में? प्रोडक्शन एंड प्रोडक्टिविटी। उनको उन्होंने मैथमेटिकली इस चीज़ को डिराइव किया था कि अगर मान लो उन्होंने एक इक्वेशन दी थी, उन्होंने कहा था कि P is equal to A plus B क्या हो, हमें मैथमेटिकल इक्वेशन पे नहीं जाना, बट उनका ये कहना था B यहाँ पर आपका प्रोडक्टिविटी था, प्रोडक्टिविटी पैरामीटर था लेबर की, और इसकी वैल्यू 0.5 उन्होंने बताई थी। उनका क्या कहना था कि प्रोडक्शन में और लेबर की जो प्रोडक्टिविटी होती है उसके बीच में एक रिलेशन होता है।
और अगर आपका प्रोडक्शन एक से बढ़ेगा, मान लो आपने एक कमोडिटी बढ़ाई, प्रोडक्शन अगर एक से बढ़ता है तो जो आपका लेबर होता है उसकी प्रोडक्टिविटी 0.5 से बढ़ेगी। तो मतलब प्रोडक्टिविटी आधे से बढ़ेगी लेकिन प्रोडक्शन दुगने से बढ़ेगा। तो ये एक रिलेशनशिप आप वहाँ पर वर्दोन के लॉ में देखोगे, लेकिन यहाँ पर रिलेशनशिप को ग्रोथ, पॉपुलेशन, एम्प्लॉयमेंट के साथ जोड़ा गया है। तो मैं यहाँ पर बस आपको बेसिक राइट आंसर बता देती हूँ, क्योंकि ये लॉ मैंने आपको समझा दिया। तो उसमें क्या था इस लॉ में कि नेगेटिव रिलेशन होता है किस किस के बीच में, नेगेटिव रिलेशन होता है between the growth of population, employment, output. तीन चीज़ें हैं, पॉपुलेशन ग्रोथ, एम्प्लॉयमेंट की ग्रोथ और आउटपुट की ग्रोथ। ये तीन चीज़ें एक तरफ हैं और इनका रिलेशन किसके साथ है, growth rate of production per head, मतलब जो ग्रोथ रेट हुई पर प्रोडक्शन की उसके साथ। तो यहाँ ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है वेंट फॉर सरप्लस अप्रोच। ये आपको पता है एडम स्मिथ ने दी थी। एडम स्मिथ ने बोला था कि जो अंडर डेवलप कंट्रीज होती हैं या डेवलपिंग कंट्रीज होती हैं वहाँ पर प्रोडक्शन काफ़ी एक्सेस मिलता है, तो ऐसे में जो प्रोडक्शन उनके यूज़ का नहीं है, मतलब उनके ज़रूरत का नहीं है, तो उन्हें क्या कर देना चाहिए, उस सरप्लस को बाहर बेच देना चाहिए, इससे उन्हें फॉरेन करेंसी मिलेगी। तो ये जो है एप्लीकेबल होता है अंडर डेवलप या डेवलपिंग कंट्रीज़ में। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in which year Kisan credit card scheme को लॉन्च किया गया था? 1998 में। ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है according to the monetary approach revaluation of a nation currency. Revaluation होता है जब हम अपनी अपनी करेंसी की वैल्यू को क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं। जैसे मान लो एक डॉलर पहले था पचास का, मतलब अगर आपको एक डॉलर चाहिए था, मैं कर अपनी करेंसी रुपीज़ पचास रुपये देने थे। अब एक डॉलर की वैल्यू क्या हो गई है, वो मान लो फोर्टी रुपीज़ हो गई है। अब मैंने क्या किया, अपनी करेंसी की वैल्यू को रीवैल्यूएशन कर दिया है, उसकी वैल्यू बढ़ा दी है। अब आपको क्या दिख रहा है कि पहले अगर आपको एक डॉलर चाहिए था पचास देने हैं, अब अगर एक डॉलर चाहिए तो आपको कितने देने हैं, चालीस देने हैं। तो आपको क्या समझ आ रहा है, तो जब आपको कम पैसा देना है डॉलर के रूप में, तो ऐसे में क्या होता है, जब एक कंट्री अपनी करेंसी का रिवैल्यूएशन करती है तो क्या होता है, उसके इंपोर्ट बढ़ जाते हैं। आप यह ध्यान रखना, उसके इंपोर्ट बढ़ जाते हैं क्योंकि उसको बाहर से जो चीज़ें हैं वो सस्ती मिल रही हैं और उसके एक्सपोर्ट कम हो जाते हैं। इंपोर्ट बढ़ जाते हैं, इंपोर्ट बढ़ जाते हैं, तो आपको क्या आंसर देना, आप क्वेश्चन को पढ़िए कि मॉनेटरी अप्रोच के हिसाब से अगर करेंसी का रिवैल्यूएशन होता है तो क्या नेशन की करेंसी की डिमांड बढ़ती है या सप्लाई बढ़ती है या reduce the nation demand for money. तो यहाँ क्या आएगा, रिड्यूस हो जाएगी नेशन डिमांड फॉर मनी, क्योंकि आप अपनी करेंसी की डिमांड ही नहीं कर रहे। क्यों नहीं डिमांड कर रहे? क्योंकि अब आप डॉलर की डिमांड कर रहे हैं। आप इंपोर्ट बढ़ाओगे, जब आप इंपोर्ट बढ़ाओगे एक्सपोर्ट के कंपैरिजन में, आप जब इंपोर्ट बढ़ाते हो।
तो आपको अपने नेशन की करेंसी की डिमांड नहीं चाहिए, आपको क्या चाहिए, डॉलर चाहिए, क्योंकि आप तो इंपोर्ट कर रहे हो, इंपोर्ट करने में आपको रुपीस थोड़ी चाहिए। तो इसीलिए जब एक मॉनेटरी अप्रोच के हिसाब से करेंसी का, नेशन करेंसी का रिवैल्यूएशन होता है, तो उस नेशन की जो करेंसी होती है, नेशन डिमांड फॉर मनी क्या हो जाती है, घट जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर अगले क्वेश्चन में है कि नाबार्ड क्या है। पहली बात आपको जो इसकी फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। इसकी जो फुल फॉर्म आपकी रहेगी ये रहेगी national agriculture cooperative marketing federation of India. और ये क्या है, ये आपकी एक कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन है जो एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए बनाई गई थी। एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए बनाई गई थी, उसमें मार्केटिंग फैसिलिटीज़ को इम्प्रूव करने के लिए ये कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था। तो 2 अक्टूबर 1958 को ये बनाई गई थी, 1958 को ये बनाई गई थी। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the policy which aim at compensating economy to make the stimulation of inflation deflation by manipulating taxes and public expenditure. ये क्या कह रहे हैं क्वेश्चन में, उस पॉलिसी को हम क्या कहते हैं जिसमें हम एक इकोनॉमी में मंदी और तेजी, दो सिचुएशन होती है, मंदी और तेजी को कम या ज़्यादा करने के लिए क्या करते हैं, या तो टैक्स का यूज़ करते हैं या पब्लिक एक्सपेंडिचर का यूज़ करते हैं। तो आपको पता है कि फिस्कल पॉलिसी के अंदर आप टैक्स हो गया, पब्लिक एक्सपेंडिचर हो गया, पब्लिक डेट हो गया, इन पॉलिसी का यूज़ करके क्या करते हो, इकोनॉमी में तेज़ी और मंदी को कंट्रोल करने का काम करते हो। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है टाइप टू एरर क्या होता है। टाइप टू एरर की अगर हम बात करें, टाइप टू एरर क्या होता है, reject the null hypothesis when it true. आपके पास दो हाइपोथेसिस होती हैं, एक नल हाइपोथेसिस बनाते हो और एक आप अल्टरनेट हाइपोथेसिस बनाते हो। तो टाइप टू एरर तब राइज होती है जब आपकी जो नल हाइपोथेसिस है उसको आपने रिजेक्ट कर दिया, जबकि वो तो क्या थी, ट्रू थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है Colin Clark has argued for most countries of the world safe upper limit of taxation. आपने कोलिन क्लार्क पब्लिक इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा, तो कोलिन क्लार्क ने बहुत सारी कंट्रीज को क्या बोला है कि टैक्सेशन की जो एक लिमिट है, क्या परसेंटेज ऑफ टैक्स मैक्सिमम जो है कंट्रीज को लगाना चाहिए, उसकी क्या अपर लिमिट हो ताकि उसके डेवलपमेंट पर कोई प्रभाव ना पड़े। तो वहाँ पर बोला गया है 25% of national income is the upper and safeguard limit of taxation according to Colin Clark. Option number C यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, accelerated irrigation benefit programme was launch. तो एक्सेलरेटेड इरिगेशन बेनिफिट प्रोग्राम 1996 और 97 में आपका लॉन्च किया गया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये प्रोग्राम में सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, स्टेट गवर्नमेंट को लोन प्रोवाइड करती है और फंड देती है। और कौन से इरिगेशन प्रोजेक्ट के लिए फंड देती है, वो इरिगेशन प्रोजेक्ट, वो सिंचाई के प्रोजेक्ट जिनकी कॉस्ट हज़ार करोड़ और हज़ार करोड़ से ज़्यादा हो। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, according to Weber theory of location the important factor influence the location. Location को कौन से फैक्टर जो है बहुत प्रभावित करते हैं और किस थ्योरी के हिसाब से, वेबर की थ्योरी के हिसाब से लोकेशन की। तो उन्होंने कहा था ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, लेबर की कॉस्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ऑप्शन नंबर ए और तीन यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, identify the correct chronology order of following economist. तो सबसे पहले आपका एडम स्मिथ आया था, 1776 की बात है, फिर आपका माल्थस आया है, फिर रिकार्डो आया, फिर जे एस मिल इकोनॉमिस्ट आया। तो यही इनका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर भी है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the third moment around the mean is useful. Third moment, आपने स्क्यूनेस का चैप्टर किया, उसमें आपने फर्स्ट मोमेंट, सेकंड मोमेंट और थर्ड मोमेंट करा होगा, शायद कर्टसिस में करते हैं, हाँ सॉरी कर्टसिस में हम करते हैं फर्स्ट मोमेंट, सेकंड मोमेंट और थर्ड मोमेंट। आपको पता है फर्स्ट मोमेंट आपका मीन के लिए होता है, सेकंड मोमेंट आपका, अ, बताता है क्या वेरिएंस बताता है, थर्ड मोमेंट आपकी पीकनेस को बताता है कि आपका जो, जो भी डेटा है वो कितना उसमें क्या है, पीकनेस है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is an ideal index number. तो आपको पता है कि फिशर इंडेक्स नंबर को हम आइडली इंडेक्स नंबर के नाम से क्या करते हैं, जानते हैं। अगला क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग का। इस क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है, free trade area, custom union, common market, economic union. Free trade area का the trade is free, no custom duty, option number second. इसके बाद आपका क्या आएगा, कस्टम यूनियन आएगा। कस्टम यूनियन का आपका जाएगा no custom duty and non member countries. Common market, common market का अगर मैं बात करूं, सॉरी यहाँ पर फ्री ट्रेड में तो ठीक है कि ट्रेड जो है फ्री रहेगा, कोई भी आपके ऊपर कोई ड्यूटी जो है वो नहीं लगेगी। इसके बाद अगर हम बात करें कस्टम यूनियन का, no restriction and factor movements. Common market, common market आपका रहेगा no custom duty, non members, कोई जो नॉन मेंबर कंट्री है उनके ऊपर कोई कस्टम ड्यूटी या नहीं लगेगी। इकोनॉमिक यूनियन होती है जो लास्ट स्टेज होती है यूनियन की, और ये एडवांस स्टेज ऑफ इंटीग्रेशन होती है। तो जो राइट आंसर आपका होगा वो होगा आपका two one three four, option number A के साथ आप जाओगे।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन भी मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में भी आपसे कमेटीज दी गई है और किस चीज़ से रिलेटेड है ये आपको बताना है। तो टंडन कमेटी आपकी कैपिटल सेक्टर में जो फाइनेंसिंग से संबंधित है, राकेश मोहन कमेटी ये आपकी रेलवे से संबंधित है वैसे तो बेसिकली, लेकिन यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट रेलवे के अंदर ही आता है तो हम इसके साथ जाएंगे। नरसिम्हा कमेटी आपका फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स हैं, और इसके बाद आपका ओमकार गोस्वामी कमेटी जो होती है इंडस्ट्रियल सिकनेस से संबंधित है। तो यहाँ पर first second third fourth right answer आपका ऑप्शन नंबर सी। हमने 124 क्वेश्चंस को डिटेल में डिस्कस कर लिया, बाकी बचे हुए क्वेश्चंस हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो इसके लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल से भी। आई होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thank you so much for watching this.